नमस्कार, सुलगता सवाल देख रहे हैं और मैं हूं आपके साथ दिव्या सिंह। Himachal Pradesh के शिमला में संजौली के बाद अब मस्जिदों का मामला गर्माता जा रहा है। हिंदू संगठनों के विरोध प्रदर्शन और गुस्से के बाद सरकार भी बैकफुट पर आ गई है और राज्य में अवैध निर्माण को लेकर प्रशासन ने सख्त रुख अपनाना शुरू कर दिया है। मस्जिद के बिजली और पानी का कनेक्शन काट दिया गया है, जिसके बाद वहां के मौलानाओं में भगदड़ मची हुई है। इतना ही नहीं, बुलडोजर एक्शन की बात भी कही जा रही है। हिमाचल में चल रहे मस्जिद विवाद पर तमाम तरह के सवाल सुलग रहे हैं। मंडी में मस्जिद पर प्रशासन का तगड़ा एक्शन क्यों? किसने काट दिया बिजली पानी का कनेक्शन? कैसे तीस दिन में चलेगा मस्जिद पर बुलडोजर? Himachal Pradesh के मंडी में मस्जिद में अवैध निर्माण पर अब नगर निगम ने बड़ा एक्शन लिया है। मस्जिद में अवैध निर्माण पर नगर निगम कोर्ट का फैसला आने के बाद अब मस्जिद के बिजली पानी के कनेक्शन काट दिए गए। नगर निगम ने आगामी कार्रवाई करते हुए बिजली बोर्ड और आईपीएच विभाग को बिजली पानी के कनेक्शन काटने के आदेश जारी किए। विद्युत विभाग के वरिष्ठ अधिशासी अभियंता राजेश कुमार ने बिजली के कनेक्शन काटने की पुष्टि भी कर दी। जल शक्ति विभाग मंडी मंडल अधिशासी अभियंता राजकुमार सैनी ने पानी का कनेक्शन काटने के लिए विभागीय लीगल कार्रवाई जारी रखी। नगर निगम आयुक्त एच एस राणा ने बताया कि अवैध निर्माण घोषित होने के बाद एक्ट के तहत कार्रवाई की जाएगी। गौरतलब है कि शिमला के संजौली में मस्जिद में अवैध निर्माण का मामला सामने आने के बाद मंडी में भी जेल रोड में मस्जिद में अवैध निर्माण की बात सामने आई। इस पर बीती 10 सितंबर को सबसे पहले इस अवैध मस्जिद को गिराने की मांग उठी थी। हालांकि 12 सितंबर को मुस्लिम समुदाय के लोगों ने भाईचारे का संदेश देते हुए लोक निर्माण विभाग की जमीन पर बनाई गई मस्जिद की बाहरी दीवार को खुद ही गिरा दिया था। 13 सितंबर को इस अवैध मस्जिद को पूरी तरह से गिरने की मांग को उठाते हुए हजारों की संख्या में हिंदू संगठन सड़कों पर उतरे थे। इसी दिन निगम कोर्ट के आयुक्त ने इस मस्जिद के पूरे निर्माण को अवैध करार देते हुए 30 दिन के भीतर गिराने के आदेश भी जारी कर दिए। दो मंजिला में यह अवैध इमारत बनाई गई है। इस पर गुंबदनुमा ढांचे को पुरानी मस्जिद होने का दावा मुस्लिम समुदाय कर रहा है। वह पहले 45 वर्ग मीटर में बनाया गया था। 231 वर्ग मीटर पर अवैध कब्जा पाया गया है, जिसमें लोक निर्माण विभाग की भूमि भी शामिल है। निगम कोर्ट ने इस अवैध मस्जिद को 30 दिन के भीतर पुराने रूप में लाने का फैसला सुनाया है। अब बुलडोजर भी चलेगा। इसी फैसले के तहत आगामी कार्रवाई करते हुए अवैध मस्जिद से बिजली पानी के कनेक्शन काटने के आदेश दोनों विभागों को दिए गए हैं। वहीं मंडी के स्थानीय लोगों ने गुंबदनुमा ढांचे को हिंदू देव स्थल शिवालय होने का भी दावा किया है और पुरातत्व विभाग ने खुदाई की भी मांग उठाई है। फिलहाल मंडी और शिमला में हालात शांत हैं, लेकिन शिमला में अब भी मस्जिद के पास पुलिस बल की तैनाती है। वहीं इस मामले पर Himachal Pradesh के मुख्यमंत्री Sukhvinder Singh Sukkhu ने कहा कि मंडी में अवैध निर्माण की बात सामने आई है।
मस्जिद विवाद को लेकर कमेटी बनेगी। यह शांतिप्रिय राज्य है जहां सभी धर्मों का सम्मान होता है। किसी भी धर्म और जाति को ठेस नहीं पहुंचाई जाएगी। हमारी सरकार कानून के अनुसार कार्रवाई करेगी। अवैध निर्माण स्वीकार्य नहीं है, लेकिन अवैध निर्माण को लेकर भी कानून के दायरे में कार्रवाई होगी। सीएम सुक्खू ने कहा कि हम चाहते हैं कि विधानसभा स्ट्रीट वेंडर्स को लेकर एक समिति बनाए और स्थानीय विवादों का निपटारा भी करे। स्ट्रीट वेंडर्स को लेकर एक समिति बनाई जाएगी। बाहर से आकर लोग अवैध निर्माण कर लेते हैं, जिससे लोगों को भी दिक्कत होती है। Himachal Pradesh में प्रदर्शन होते रहते हैं, इनमें से कुछ नया नहीं है। हम शिमला मस्जिद मामले में भी कानून के अनुरूप कार्रवाई करेंगे। बता दें कि Himachal Pradesh के शिमला में संजौली इलाके की मस्जिद को लेकर विवाद जारी है। एक ऐसी कम्युनल टेंशन जिसे पहाड़ी राज्य के इतिहास में पहली बार महसूस किया जा रहा है। आखिर पूरा विवाद क्या है, क्यों और कैसे शुरू हुआ, क्या मांग हो रही है, ये भी जानना बेहद जरूरी है। कहां से शुरू संजौली मस्जिद का यह विवाद? यह पूरा मामला मस्जिद क्षेत्र से 8 किलोमीटर दूर मलियाना गांव में हुए एक झगड़े से शुरू हुआ, ऐसा कहा जाता है। दरअसल 31 अगस्त को एक लोकल दुकानदार विक्रम सिंह का नाई की दुकान के मालिक गुलनवाज से झगड़ा हो गया था, जिसके बाद पुलिस ने विक्रम पर हमला करने के आरोप में गुलनवाज और दो नाबालिगों सहित 6 लोगों को हिरासत में ले लिया। लेकिन मामला तब ज्यादा बढ़ गया जब आरोप सामने आए कि आरोपियों ने मस्जिद में शरण ले ली थी। इस पूरे मामले पर संजौली की एक सिविल सोसाइटी के पदाधिकारी विकास थापटा कहते हैं, मुस्लिम सदियों से यहाँ रह रहे हैं, पहले भी झगड़े होते थे, लेकिन अब चीजें बदल गई हैं। गुलनवाज शिमला से नहीं है, वह बहुत समय पहले यहाँ आया था और उसने एक हिंदू महिला से शादी की थी और 10 सालों में उसने 3 और दुकानें खरीद ली जो सभी उसके दोस्त चलाते हैं। तनाव की वजह यह थी कि ऐसी खबरें थी कि विक्रम पर हमला करने के बाद कुछ आरोपियों ने उस मस्जिद में शरण ली थी। विकास थापटा भी मस्जिद गिराने की मांग करने वाले लोगों में से एक है। लोकल दुकानदार का कहना है कि यह मामला मस्जिद तक कैसे पहुंचा वह नहीं जानते। उन्होंने कहा कि सच कहूं तो मुझे नहीं पता कि यह मामला संजौली की मस्जिद तक कैसे पहुंच गया। रात के करीब नौ बज के पंद्रह मिनट पर ये मुझ पर हमला हुआ, जब मैंने गुलनवाज के अपशब्द बोलने पर आपत्ति जताई। मेरी दुकान गुलनवाज की दुकान के पास है, वह इलाके में कुणाल नाम से जाना जाता है। मैंने अपने साथी दुकानदारों को बुलाया, जिनसे यशपाल शर्मा भी शामिल थे, जिसके सिर पर लोहे की रॉड से हमला किया गया। यशपाल शर्मा शिमला में व्यापारियों के एक छात्र संगठन व्यापार मंडल के सदस्य भी हैं। हमलावरों में से एक को उसी रात गिरफ्तार कर लिया गया था और बचे हुए आरोपियों ने अगले दिन सरेंडर कर दिया। मुझे जो याद है, उस वक्त कुछ लोगों ने कहना शुरू कर दिया था कि हमलावर भाग गए हैं और मस्जिद में शरण ले ली है। यह मस्जिद फुकरी के रास्ते में संजौली बाजार से नीचे की तरफ मौजूद है। मस्जिद के ग्राउंड फ्लोर का निर्माण 1960 में हुआ था और 2010 में तीन और मंजिलें जोड़ दी गई। मस्जिद के निर्माण को लेकर नगर निगम शिमला में चुनौती दी गई थी और 2010 से 2024 के बीच चौवालीस बार इस मामले पर सुनवाई भी हुई है। अब सुनवाई की अगली तारीख 5 अक्टूबर को है। मुख्यमंत्री Sukhvinder Singh Sukkhu ने कहा कि किसी को भी कानून अपने हाथ में नहीं लेना चाहिए। हालाँकि भाजपा के पूर्व सीएम जयराम ठाकुर ने Congress सरकार पर मामले को हल्के में लेने का आरोप लगाया और दूसरे राज्यों से Himachal Pradesh आने वाले प्रवासी मजदूरों के रजिस्ट्रेशन के बारे में उनकी सरकार के फैसले को वापस लेने का आरोप लगाया। दूसरी तरफ Himachal Pradesh की राजधानी शिमला में संजौली में मस्जिद के अवैध निर्माण का मुद्दा भी थमा नहीं है कि प्रदेश के अलग-अलग हिस्सों में अवैध मस्जिद बनाए जाने और बाहरी लोगों को लेकर राज्य के स्थानीय निवासी प्रदर्शन कर रहे हैं। हिमाचल के नेरवा में भी इस मुद्दे को लेकर अब जोरदार प्रदर्शन हुआ है। हिंदू संगठनों ने यहां अवैध मस्जिदों और घुसपैठ को लेकर प्रदर्शन किया। शिमला के नेरवा में बड़ी संख्या में हिंदू इकट्ठा हुए। इसके बाद यह सभी एक रैली में शामिल हुए और नारेबाजी की। यहाँ भी प्रदर्शनकारी मस्जिद के सामने प्रदर्शन करना चाहते थे, हालाँकि प्रदर्शन को पुलिस ने रोक दिया। इसके बाद काफी देर तक बवाल जारी रहा। हिंदू जागरण मंच के मुखिया कमल गौतम ने इस प्रदर्शन को संबोधित किया और कहा कि राज्य के सुक्खू सरकार ने न्याय की मांग करने वाले हिंदुओं पर लाठियां भांजी हैं। उन्होंने कहा कि सुक्खू सरकार को जल्द ही इसका जवाब मिल जाएगा। उन्होंने राज्य में बढ़ते लव जिहाद का मुद्दा भी उठा दिया। कमल गौतम ने कहा कि वह अपने समाज के साथ ही व्यवहार रखें और बाहर से आने वाले अवैध लोगों को प्रश्रय ना दें। उन्होंने प्रशासन से मांग की कि यहाँ आने वाले हर आदमी का पंजीकरण यानी कि रजिस्ट्रेशन का इन्वेस्टिगेशन किया जाए। कमल गौतम ने अपील की कि पंचायतों को अपने स्तर पर एनआरसी लागू कर दे और बाहर के अवैध लोगों को जगह ना दी जाए। नेरवा में हुए इस प्रदर्शन में अवैध मस्जिदों का मुद्दा भी उठा। कमल गौतम ने कहा कि उन्हें स्थानीय मुस्लिमों से कोई आपत्ति नहीं है, लेकिन उन्हें बाहर से अवैध रूप से आने वालों का साथ नहीं देना चाहिए। नेरवा में यह प्रदर्शन दिन भर चलता रहा। यहाँ इकट्ठा लोगों ने मांग की कि राज्य अवैध रूप से बनाई गई मस्जिदों पर कार्रवाई हो। नेरवा में हुआ प्रदर्शन अकेला नहीं है। वर्तमान में Himachal Pradesh में अलग-अलग हिस्सों में प्रदर्शन भी हो रहे हैं। यह प्रदर्शन शिमला के संजौली में बनी अवैध मस्जिद पर हुए विवाद के बाद चालू हुए हैं। संजौली मस्जिद मामले में मुस्लिमों ने खुद ही इसे गिराने की अनुमति मांगी है। जहां एक और संजौली में मुस्लिमों ने खुद ही मस्जिदों को तोड़ने की अनुमति मांगी, वहीं राज्य की Congress सरकार को हाईकमान से अवैध निर्माण के खिलाफ प्रदर्शन रोकने का हुक्म दिया गया। पार्टी महासचिव केसी वेणुगोपाल ने Sukhvinder Singh Sukkhu से यह प्रदर्शन हर हाल में रोकने के लिए कह दिया। इससे पहले Himachal Pradesh Congress के मुस्लिम नेताओं की टीम हाईकमान से मिली। इस दौरान Congress सांसद इमरान प्रताप गढ़ी ने कहा कि मुस्लिमों को निशाना बनाया जा रहा है। उन्होंने मस्जिदों को लेकर होने वाले प्रदर्शनों को गलत बताया। यानी यहाँ भी Congress अपनी हरकतों से बाज नहीं आ रही है और उनका घिनौना चेहरा फिर से सामने आ रहा है। सुलगता सवाल में फिलहाल के लिए इतना ही। देखते रहिए Capital TV. नमस्कार।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आप तक हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचती रहे। आप अपना सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। हमारे साथ जुड़ने के लिए शुक्रिया।